यहाँ पे जो फार्मूला लगाया कॉस थीटा का वो two cos square theta by two minus one और साइन थीटा का two sine theta by two cos theta by two. ये माइनस वन प्लस वन कट गया और आप देखिए तो टू और टू भी कट जाएगा, एक ठो कॉस एक ठो कॉस से कट जाएगा, बचेगा अंदर कितना कॉट इनवर्स। देखिए cos theta by two upon sine theta by two होता है कॉट थीटा बाई टू। आपको दिख रहा है कॉट इनवर्स कॉट गायब हो जाएगा, केवल वाई की वैल्यू कितनी आएगी थीटा बाई टू। और ऊपर ध्यान दीजिए आपने एक्स इक्वल टू माना है टेन थीटा, तो अगर मैं थीटा की वैल्यू निकालूंगा तो क्या मिलेगा टेन इनवर्स एक्स मिल जाएगा। तो इस थीटा बाई टू का मतलब वन बाई टू ऐसे ही रहने देता हूँ, इस थीटा के स्थान पे क्या रख देता हूँ टेन इनवर्स एक्स। अब जब डिफ्रेंशिएशन करेंगे डी बाई डी एक्स बराबर वन बाई टू ऐसे ही रहेगा, टेन इनवर्स का होता है one upon one plus x square. ये आपका क्या कहलाएगा इसका अवकलन। इसी प्रकार से आप सभी क्वेश्चन को लगाएंगे।